नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 11 का टॉपिक त्रुटि Error. देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है त्रुटि। Error क्या होता है, कितनी प्रकार की होती है, ये हम यहां पर इस वीडियो में देखने वाले हैं। देखिए विद्यार्थियों, त्रुटि, त्रुटि का मतलब हम गलती से समझते हैं कि कोई त्रुटि हो गई, it means वहां पर गलती हो गई है। देखिए, भौतिकी में त्रुटि का अर्थ क्या है कि हम भौतिक राशियों का मापन करते हैं और भौतिक राशियों का मापन करना अति आवश्यक है। वो हमने पहले ही देख लिया था कि भौतिक राशियों का मापन करना जरूरी है, उनकी आवश्यकता क्यों है। अब जब भौतिक राशियों का मापन किया जाता है तो विद्यार्थियों उसके वास्तविक मान और मापित मान में जो अंतर होता है उसको हम त्रुटि कहते हैं। एक बार इसको समझेंगे क्या है त्रुटि। देखिए, किसी भौतिक राशि के मापन में, मापन का मतलब है आप उसका मान देख रहे हैं, माप रहे हैं। तो देखिए विद्यार्थियों, एक तो है उसका वास्तविक मान, जो उसकी एग्जैक्ट वैल्यू है उसको हम कह रहे हैं वास्तविक मान, और जो हम अपने यंत्रों की सहायता से माप रहे हैं उसको कहा जा रहा है मापित मान, और दोनों का जो अंतर है उसी को ही हम त्रुटि कहते हैं। उसी को ही क्या कहा जा रहा है विद्यार्थियों, त्रुटि कहा जा रहा है। और यहां पर आप देखेंगे कि जो त्रुटि है वो धनात्मक भी हो सकती है और ऋणात्मक भी हो सकती है। त्रुटि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉसिबल है, धनात्मक या ऋणात्मक हो सकती है, दोनों ही पॉसिबिलिटीज है। अब देखिए विद्यार्थियों, यहां पर हम बात करेंगे, दो वर्ड्स यूज में ले रहे हैं। एक तो वर्ड यूज में ले रहे हैं यथार्थता, यथार्थ, यथार्थता, और दूसरा वर्ड हम यूज में लेंगे परिशुद्धता, परिशुद्धता। इन दोनों में अंतर समझना है। देखिए विद्यार्थियों, दोनों में अंतर क्या है। यथार्थता का मतलब तो यह है कि यदि कोई भौतिक राशि का मान वास्तविक मान के जितना अधिक नजदीक होगा वो मान, मान उतना ही यथार्थ होगा, उतनी ही यथार्थता के साथ में मापा जाएगा। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लूं कि किसी भौतिक राशि का जो वास्तविक मान है, जैसे हम किसी भौतिक राशि का मापन कर रहे हैं और जैसे मापन करते समय लंबाई का ही मापन करें, रियल में जो मान है वो है 2.53 मीटर, और जो मापित मान है मापित मान है उस भौतिक राशि के, वो मापित मान हम कंसीडर कर लें। एक मान तो है दो पॉइंट पाँच सात मीटर, दू-, दूसरा जो मान है मापित मान वो हम कंसीडर कर ले दो पॉइंट पाँच चार मीटर। तो इन दोनों में से जो यथार्थ मान है वो ये वाला है, ये ज्यादा यथार्थ है, ये कम यथार्थ है। तो यथार्थता का अर्थ ये है कि मापित मान यदि वास्तविक मान के जितना अधिक नजदीक होगा वो मान उतना ही यथार्थ होगा। आप लोगों को यथार्थता का मतलब समझ में आया होगा। एक है परिशुद्धता। परिशुद्धता का मतलब ये है कि मापने वाले यंत्र कितनी शुद्धता के साथ में मापता है, उसकी शुद्धता के साथ मापने की क्षमता क्या है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लूं यहां पर कि हम लंबाई का ही एग्जाम्पल लें, लंबाई का मापन करें तो हम स्केल की सहायता से मापते हैं। स्केल के अंदर विद्यार्थी जो न्यूनतम जो दूरी की इकाई है उसमें वो है एक मिलीमीटर, मतलब एक सेंटीमीटर के दसवें हिस्से को मापता है ये स्केल जो हमारे साधारण व्यवहारिक जीवन में यूज में आती है। ये एक सेंटीमीटर के दसवें हिस्से को मापता है। एक सेंटीमीटर के दसवें हिस्से को भी शुद्धता के साथ में स्केल की सहायता से मापा जाता है। फिर विद्यार्थी हम कुछ प्रायोगिक युक्तियां पढ़ेंगे, उसमें एक युक्ति तो है वर्नियर कैलिपर्स। वर्नियर कैलिपर्स, और जो वर्नियर कैलिपर्स होता है विद्यार्थियों, आप प्रैक्टिकल में भी इसको देखेंगे, ये एक सेंटीमीटर के सौवें हिस्से को मापता है। ये एक सेंटीमीटर के सौवें हिस्से तक को शुद्धता के साथ में मापेगा, वर्नियर कैलिपर्स के द्वारा मापा जाएगा। फिर हम बात करेंगे स्क्रू गेज। कुछ स्क्रू गेज ऐसे होते हैं जो कि एक सेंटीमीटर के हजारवें हिस्से को मापता है, कुछ गोलाई मापी भी ऐसे होते हैं। तो स्क्रू गेज हम ले सकते हैं, यहाँ पर स्क्रू गेज की सहायता से भी हम माप सकते हैं, या इसके स्थान पर गोलाई मापी भी आ सकती है। गोलाई मापी का मतलब है स्पेरोमीटर, वक्रता फाइंड आउट करने के लिए काम में आता है वैसे तो, लेकिन ये जो लंबाई है उसका एक सेंटीमीटर के हजारवें हिस्से तक का मापन कर सकते हैं। तो यहां पर आपने अलग-अलग यंत्रों को देखा है। यदि हम प्रकाशिक उपकरणों की बात करें तो वो विद्यार्थी और भी अल्प लंबाई का मापन कर सकते हैं। तो यहां पर हम देखेंगे कि इनमें से परिशुद्ध मान है वो स्क्रू गेज या गोलाई मापी मापेगा, क्योंकि इसकी जो न्यूनतम जो दूरी है मापने की जो क्षमता है सबसे ज्यादा इसकी, फिर उससे कम इसकी और सबसे कम स्केल की होती है। तो यहां पर इसके द्वारा मापा गया मान परिशुद्ध मान होगा, इसके द्वारा मापा गया जो मान होगा उसमें परिशुद्धता ज्यादा होगी। तो आप लोगों को यथार्थता और परिशुद्धता दोनों वर्ड समझ में आए होंगे। इसके बाद में हम त्रुटियों के प्रकार में चलेंगे विद्यार्थियों, यहां तक आप लोगों को आ गया होगा समझ में।
विद्यार्थी, त्रुटियों को हम अलग अलग भागों में डिवाइड करेंगे और त्रुटियों के अंदर मुख्य रूप से हम त्रुटियों को दो भागों में डिवाइड करते हैं। त्रुटियों के प्रकार और विद्यार्थी त्रुटियां है वो दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी है? पहला जो प्रकार है वो है क्रमबद्ध त्रुटि। क्रमबद्ध त्रुटि। और जो क्रमबद्ध त्रुटि होती है, क्रमबद्ध का मतलब होता है लगातार, लगातार एक ही दिशा में यदि त्रुटि हो, एक ही दिशा में त्रुटि होती है तो उस त्रुटि को हम क्रमबद्ध त्रुटि कहते हैं। तो उस त्रुटि को हम क्या कहेंगे? क्रमबद्ध त्रुटि। इसका मतलब समझना विद्यार्थी, इसको हम देखेंगे भी कि ये जो क्रमबद्ध त्रुटि है, जैसे एक बार किसी भौतिक राशि को मापा तो उसमें त्रुटि हो गई, या तो उसमें कमी हो, मापित मान से मापित मान और वास्तविक मान में जो अंतर है वो धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है। यदि मान धनात्मक है तो हर बार धनात्मक ही आएगा और ऋणात्मक है तो हर बार मापन में ऋणात्मक मान ही प्राप्त होगा। तो उस प्रकार की त्रुटि को हम क्रमबद्ध त्रुटि कहते हैं कि ऐसी त्रुटि जिसमें तो त्रुटि का मान है सिर्फ एक ही दिशा में आगे बढ़ता हो। धनात्मक त्रुटि है तो बार बार धनात्मक त्रुटि होगी, ऋणात्मक त्रुटि है तो बार बार ऋणात्मक त्रुटि होती है। तो ऐसी त्रुटियों को हम क्रमबद्ध त्रुटि कहते हैं। क्रमबद्ध त्रुटि के कारण क्या हो सकते हैं, उन कारणों पर हम बात करेंगे। देखिए, क्रमबद्ध त्रुटि के कारण कुछ कारण हैं और उन कारणों को भी हम थोड़ा सा डिटेल से पढ़ेंगे, यहां पर समझने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले तो है यंत्रों के कारण। जिन यंत्रों की सहायता से आप भौतिक राशि का मापन कर रहे हैं उस यंत्र में भी त्रुटि हो सकती है, उस यंत्र में त्रुटि हो सकती है, उसकी वजह से भी क्रमबद्ध त्रुटि उत्पन्न हो सकती है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लूं यहां पर विद्यार्थियों कि हमारे पास में द्रव्यमान को मापने के लिए बाट का प्रयोग करते हैं हम। द्रव्यमान का मापन बाट की सहायता से किया जाता है और यदि ये बाट पुराने हो गए हो, घिस गए हो, इनमें से कुछ द्रव्यमान कम हो गया हो, जैसे एक किलोग्राम का जो बाट होता है वो यदि घिसकर कुछ दिनों के पश्चात जैसे नौ सौ अट्ठानवे ग्राम का ही रह गया, तो हर बार इससे जब भी कोई द्रव्यमान का मापन करेंगे तो नौ सौ अट्ठानवे ग्राम ही मापेगा। हजार ग्राम के स्थान पर यह हर बार नौ सौ अट्ठानवे ग्राम मापेगा, तो इसमें त्रुटि है वो एक दिशा में आगे बढ़ती चली जाएगी, हर बार त्रुटि होगी और त्रुटि एक ही दिशा में आगे बढ़ेगी। ठीक उसी प्रकार से जैसे हम लंबाई का मापन करें, जैसे हमारे पास में कोई फीता है और जैसे टेलर जो कपड़े मापने के लिए फीता रखता है विद्यार्थियों, तो जो फीता है वो प्लास्टिक का फीता होता है और वो फीता बार बार यूज में लेने पर उसमें थोड़ा सा वो लंबा हो जाता है। हालांकि उस पर जो रीडिंग्स लिखी होती है वो तो उतनी ही होती है। जब वो एक मीटर का मापन करता है तो एक्चुअल में वो एक मीटर से ज़्यादा का मापन कर रहा होता है, यदि उस फीते की लंबाई में वृद्धि हो जाती है तो। एक बार फिर से सुन लेंगे कि जो वास्तविक एक मीटर है और जो टेलर फीता यूज में ले रहा है उसकी लंबाई में यदि वृद्धि हो गई तो वो एक मीटर थोड़ा सा उसका आगे चला जाएगा, तो वो एक्चुअल में 101 सेंटीमीटर को मापेगा। उसका एक उस वो माप दिखाने में तो एक मीटर ही दिखा रहा है, बट एक्चुअल में वो क्या माप रहा है, 101 सेंटीमीटर का मापन करता है। यहां पर जैसे एक जो द्रव्यमान है वो एक किलो एक किलोग्राम को दिखाता है, एक्चुअल में वो नौ सौ अट्ठानवे ग्राम को ही मापता है। तो विद्यार्थी, यंत्रों की वजह से त्रुटियां यदि उत्पन्न होती है तो वो क्रमबद्ध त्रुटियों की श्रेणी में आएगी। अब जैसे हमारे पास में कोई वोल्ट मीटर या एमीटर है, वोल्ट मीटर है या कोई एमीटर है, उसमें शून्यांक की त्रुटि उत्पन्न हो सकती है। शून्यांक की त्रुटि का मतलब क्या है विद्यार्थियों, कि उसमें जो रीडिंग्स होती है, प्रारंभ में जो रीडिंग्स होती है, जैसे आपके पास में ये कोई वोल्ट मीटर है और ये वोल्ट मीटर के अंदर हमने आप लोगों को दिखाया है कि ये स्क्रीन है इसकी, ये यहाँ पर दोनों टर्मिनल्स हैं, जीरो, ये एक वोल्ट, दो वोल्ट और तीन वोल्ट का मापन कर रहा है। इसमें सुई है वो प्रारंभ में जीरो पर रहनी चाहिए और यदि ये जीरो से थोड़ी सी आगे है, इस तरफ है या इससे थोड़ी सी पीछे है, तो जब इसमें से धारा प्रवाहित नहीं हो रही तब भी ये जीरो से कुछ मान कम या ज्यादा को बता रहा होता है। तो वो जो इसमें जो डिफरेंस आता है उस त्रुटि को हम शून्यांक की त्रुटि कहते हैं। और इस त्रुटि की वजह से ही बार बार त्रुटियां होती है, एक ही दिशा में त्रुटि बढ़ती है, जिसको हम क्रमबद्ध त्रुटि कह रहे हैं। ये वोल्ट मीटर में, एमीटर में, धारा मापी में ये त्रुटि हो सकती है। तो यंत्रों की वजह से जो त्रुटि उत्पन्न होती है क्रमबद्ध त्रुटि उत्पन्न होती है। इसके अलावा यदि हम बात करें क्रमबद्ध त्रुटि किस वजह से उत्पन्न हो सकती है, तो उसमें ये हमने पहला ए पार्ट पढ़ा। दूसरा पार्ट देखेंगे विद्यार्थियों, वातावरण की वजह से भी हो सकता है, बाह्य वातावरण के कारण, बाह्य वातावरण के कारण। देखिए बाह्य वातावरण के कारण, जैसे हम बात करें विद्यार्थियों, हमारे पास में कोई इलेक्ट्रॉनिक तुला है, इलेक्ट्रॉनिक तुले पर हम किसी राशि का द्रव्यमान माप रहे हैं, तो द्रव्यमान मापते समय क्या होता है, जैसे यहाँ पर ही हम द्रव्यमान का मापन करें, इलेक्ट्रॉनिक तुले पर हम कोई राशि रखें तो पंखे की जो हवा है वो उसमें थोड़ा बहुत एक आधा ग्राम द्रव्यमान में बढ़ोतरी कर देती है, तो वो बाह्य वातावरण की वजह से द्रव्यमान में परिवर्तन आ जाता है। देखिए विद्यार्थी, जो सुनार है, उसके द्वारा क्या किया जाता है, जब भी जो सोना या चांदी को तोला जाता है तो वो पंखे को बंद कर देगा। इसके साथ में बंद बॉक्स के अंदर तुले को रखकर द्रव्यमान का मापन करता है ताकि उसमें न्यूनतम त्रुटि हो, कम से कम त्रुटि हो। नहीं तो यदि सुनार के सुनार के तुल्य में बाह्य वातावरण की वजह से एक दो ग्राम की त्रुटि हो जाती है तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। दोनों में से किसी एक पक्ष को बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। बाह्य वातावरण के कारण से हम कुछ और त्रुटियां देख रहे हैं। जैसे विद्यार्थियों हम क्या करें कि हम लंबाई के लिए फीते को यूज में लेते हैं और जैसे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, ताप की वजह से जो फीता है उसकी लंबाई में वृद्धि हो जाती है और जब फीते की लंबाई में वृद्धि होती है तो बाह्य वातावरण के कारण से उसके अंदर भी त्रुटि उत्पन्न हो जाती है। देखिए हम आगे यदि हम बात करें तो कुछ जो त्रुटियां हैं जैसे ताप की वजह से उत्पन्न हो सकती है, दाब की वजह से उत्पन्न हो सकती है, आर्द्रता की वजह से उत्पन्न हो सकती है, तो ऐसी त्रुटियां क्रमबद्ध त्रुटियां होगी और वो बाह्य वातावरण के कारण से उत्पन्न होती है। तीसरा जो इसमें पार्ट हम बात करेंगे क्रमबद्ध त्रुटि उत्पन्न होने का, वो है व्यक्तिगत कारण। व्यक्तिगत कारण क्या हो सकते हैं विद्यार्थी? जो मापने वाला व्यक्ति है, भौतिक राशि का मापन करने वाला व्यक्ति है, वो अनु, अनुभवहीन हो, उसको पता नहीं हो किस तरीके से मापा जाना है। देखिए किसी भी व्यक्ति के द्वारा किसी उपकरण से भौतिक राशि का मापन तभी एकदम शुद्धता के साथ में पॉसिबल है जब वो व्यक्ति उस उपकरण को चलाना जानता हो, उसमें से रीडिंग्स पढ़ना जानता हो, तब उसमें कोई कम से कम त्रुटि होने की संभावना होती है। बट अनुभव की कमी के कारण से जो व्यक्ति है वो कई बार लगातार गलतियां करता रहता है। जैसे वोल्ट मीटर या एमीटर की जो सुई है उसको देखने का तरीका यह है कि उसके ठीक बिल्कुल सामने खड़े होकर उसका मापन करें, और यदि आपने साइड से देखा तो हर बार त्रुटि उत्पन्न होगी। विद्यार्थी वो व्यक्ति के अनुभव की कमी से ऐसा होता है। जैसे हम कुछ और एग्जाम्पल लें, हमारे पास में लंबाई को मापने वाला एक फीता है। देखिए आपने देखा होगा प्लास्टिक के जो फीते होते हैं, लंबे जो फीते होते हैं, उसमें आगे इस तरीके की कड़ी लगी होती है। और आपने ये देखा होगा कि जब हम लंबाई का मापन करते हैं तो ये कड़ी भी उसमें सम्मिलित होती है। यहाँ से जैसे एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, फिर यहाँ से दो सेंटीमीटर हो गया, तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, इस तरीके से सेंटीमीटर उस पर लिखे होते हैं। दो से ही स्टार्ट होता है। लेकिन जब आप लंबाई का मापन करें तो इस कड़ी को भी उस लंबाई में शामिल करें। कई लोग इस कड़ी को तो इस तरीके से पकड़ लेते हैं, अंगूठे में इस तरीके से पकड़ लेते हैं, फिर इस तरीके से लगाते हैं, तो ये दो सेंटीमीटर हर बार काउंट नहीं हो पाती। वहां पर भी अनुभव की कमी झलकती है और हर बार त्रुटि एक ही दिशा में आगे बढ़ती है, जिसके कारण से क्रमबद्ध त्रुटि उत्पन्न होती है।
तो ये हमारे पास में त्रुटि का पहला प्रकार था, क्रमबद्ध त्रुटि। और अब हम बात करेंगे त्रुटि के दूसरे प्रकार की, यादृच्छिक त्रुटि। देखिए, यादृच्छिक जो त्रुटि होती है उस पर हमारा कोई बस नहीं चलता, वो अपने आप ही होती है। दूसरा इसका जो प्रकार है वो है यादृच्छिक त्रुटि। यादृच्छिक त्रुटि के अंदर विद्यार्थियों धनात्मक या ऋणात्मक त्रुटि दोनों पॉसिबिलिटीज होती हैं। धनात्मक भी हो सकती है, ये ऋणात्मक भी हो सकती है। इसमें हम चाहते हुए भी इसको दूर नहीं कर सकते। जैसे विद्यार्थियों हम मापन करें, किसी द्रव्यमान का हम मापन करें किसी तुल्य की सहायता से, और एकदम एग्जैक्ट वैल्यू यदि उसकी फाइंड आउट करना चाहें तो अलग-अलग व्यक्तियों द्वारा उस द्रव्यमान का मापन भिन्न-भिन्न किया जाएगा। किसी लंबाई का मापन अलग-अलग व्यक्ति के द्वारा अलग-अलग किया जाएगा। तो अलग-अलग व्यक्ति यदि किसी द्रव्यमान को माप रहे हैं, किसी लंबाई को माप रहे हैं, तो उनका जो पाठ्यांक है वो अलग-अलग आएगा। उसमें जो त्रुटि उत्पन्न होगी उसको यादृच्छिक त्रुटि कहते हैं। यदि एक व्यक्ति भी बार-बार किसी भौतिक राशि का मापन करता है, उसमें भिन्नताएं प्राप्त होती है, तो वो भी यादृच्छिक त्रुटि की श्रेणी में ही आता है। तो विद्यार्थियों, यादृच्छिक त्रुटि धनात्मक ऋणात्मक हो सकती है और उस त्रुटि के होने के पीछे बहुत सारे रीजन होते हैं। बाह्य वातावरण भी होता है और इसके साथ में वो सब कारण भी होते हैं जिसकी वजह से क्रमबद्ध त्रुटि उत्पन्न होती है। विद्यार्थी, कुछ त्रुटियां ऐसी होती है जिसको हम कहते हैं स्थूल त्रुटियां। वैसे हमने दो प्रकार ही आप लोगों को बताए, पर एक प्रकार यदि हम और बात करें स्थूल त्रुटियां, स्थूल का मतलब हो गया मोटी, बहुत बड़ी गलतियां हो गई है, और स्थूल त्रुटियों का मतलब है बड़ी गलतियां। और बड़ी गलतियां विद्यार्थियों कैसे होती है, स्थूल त्रुटि कैसे उत्पन्न होती है, जैसे बोलने में, लिखने में, सुनने में और गणना करने में जो त्रुटियां उत्पन्न होती है उसको हम स्थूल त्रुटियां कहते हैं। एक बार सुनेंगे, जैसे विद्यार्थी हम बोल रहे हैं 20 और लिखने वाला उसको 30 लिख रहा है, तो जो त्रुटि उत्पन्न होगी उसको स्थूल त्रुटि कह रहे हैं। सुनने में, लिखने में और गणना करने में जो त्रुटियां उत्पन्न होती है उसको हम स्थूल त्रुटि कहते हैं। अब विद्यार्थी हम कुछ इस प्रकार की त्रुटियों का बा, बात करेंगे जो कि गणितीय विवेचना करने में काम में आती है। जैसे हमारे पास में निरपेक्ष त्रुटि क्या होती है, माध्य निरपेक्ष त्रुटि क्या है, आपेक्षिक त्रुटि और दोस्तों अब इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे कि जो निरपेक्ष त्रुटि होती क्या होती है, आपेक्षिक त्रुटि और प्रतिशत त्रुटि क्या होती है। सर्वप्रथम हम बात करेंगे कि किसी भौतिक राशि का जो वास्तविक मान है वो क्या होता है, वास्तविक मान कैसे फाइंड आउट करेंगे। निरपेक्ष त्रुटि फाइंड आउट करने के लिए वास्तविक मान का होना जरूरी है। तो देखिए विद्यार्थियों, निरपेक्ष जो त्रुटि होती है वो क्या होती है कि वास्तविक मान तथा मापिन, मापित मान का जो अंतर होता है उसको हम निरपेक्ष त्रुटि कहते हैं। एक बार फिर से समझ लेंगे, वास्तविक मान, वास्तविक मान तथा मापित मान का जो अंतर है उसको हम निरपेक्ष त्रुटि कहते हैं। आप लोगों को यह समझ में आ गया होगा कि किसी भौतिक राशि के वास्तविक मान तथा उसके मापित मान का जो अंतर है उसको हम निरपेक्ष त्रुटि कहते हैं। और यदि हम मान लें, माना किसी भौतिक राशि के मापित मान A one, A two, A three, माना किसी भौतिक राशि के मापित जो मान है जिसको हमने मापा है वो मापित मान है हमारे पास में A one, A two, A three, जैसे हमने एन रीडिंग्स ली है तो ये है। तो भौतिक राशि का वास्तविक मान क्या होगा? भौतिक राशि का वास्तविक मान उन सभी भौतिक मापित मानों का औसत के बराबर मान होगा। एक बार विद्यार्थियों समझ लीजिए, वास्तविक मान है वो ए एम से लिखा जाएगा या ए बार से लिखा जाएगा। मतलब ये हो गया कि जो आपने रीडिंग्स ली है उन सब का जो औसत मान होता है वो ही वास्तविक मान होता है। तो यहाँ पर हमने जो मान लिए हैं, रीडिंग्स ली है, वो A one, A two, A three, जैसे हमने किसी भौतिक राशि को मापा तब ये मान आए हमारे पास में, उन सब का आप जोड़ कर दीजिए और फिर उसमें उसका राशियों की संख्या का भाग लगा देंगे। तो ये हमारे पास में आ गया, हमारे पास में आ गया है विद्यार्थियों वास्तविक मान। तो यहां पर निरपेक्ष त्रुटियां क्या होगी, इस भौतिक राशि के लिए निरपेक्ष त्रुटियां क्या होगी? तो यहां पर आप देखेंगे पहली राशि के लिए A1 में, A1 में निरपेक्ष त्रुटि, A1 जो राशि है उसमें जो निरपेक्ष त्रुटि है वो कितनी प्राप्त होगी, तो उस निरपेक्ष त्रुटि को हम डेल्टा A1 से पुट कर देते हैं। पहली राशि में जो त्रुटि उत्पन्न हुई उसको डेल्टा A1 से, जो कि वास्तविक मान में से मापित मान को घटाने पर प्राप्त होती है। ए एम वास्तविक मान है और मापित मान है A1, दोनों का जो अंतर है वो है उसकी निरपेक्ष त्रुटि। फिर हम बात करेंगे A2 में निरपेक्ष त्रुटि डेल्टा A2 से लिखी जाएगी, जो कि ए एम माइनस में A2 के बराबर होगी। ठीक उसी प्रकार से A3 में जो निरपेक्ष त्रुटि है वो डेल्टा ए थ्री बराबर ए एम माइनस में ए थ्री के रूप में लिखी जाएगी। फिर उसी प्रकार से ए एन में जो त्रुटि है उसको हम डेल्टा ए एन से पुट करेंगे, A M minus A N से लिखा जाएगा। आप सभी लोगों को निरपेक्ष त्रुटि समझ में आई होगी। फिर उसके बाद में हम बात करेंगे विद्यार्थियों माध्य निरपेक्ष त्रुटि। माध्य निरपेक्ष त्रुटि, निरपेक्ष त्रुटियों का हम औसत ले लेंगे तो उसको हम माध्य निरपेक्ष त्रुटि कहेंगे। तो देखिए विद्यार्थी, माध्य जो निरपेक्ष त्रुटि है उसको डेल्टा ए एम से लिखा जाएगा, डेल्टा ए एम से या डेल्टा ए का बार भी हम लिख सकते हैं। ये किसके तुल्य होती है माध्य निरपेक्ष त्रुटि, समझ लेंगे। मैं यहां पर मैथमेटिकल फॉर्मूले से इसको पुट करूंगा कि निरपेक्ष त्रुटियों के परिमाणों का औसत, निरपेक्ष त्रुटियों के परिमाणों का औसत माध्य निरपेक्ष त्रुटि कहलाता है। तो आपके पास में जो निरपेक्ष त्रुटियां है वो है डेल्टा ए वन, दूसरी जो निरपेक्ष त्रुटि है वो है डेल्टा ए टू, तीसरी जो निरपेक्ष त्रुटि है वो डेल्टा ए थ्री, और ऐसे ही जो अंतिम निरपेक्ष त्रुटि है वो है डेल्टा ए एन। इनका पहले लेंगे हम परिमाण। परिमाण लेने का मतलब है कि इनका मान धनात्मक ही लेकर चलेंगे। पांच का परिमाण पांच होता है, माइनस पांच का परिमाण प्लस पांच होता है, मतलब उसकी वैल्यू धनात्मक ही लेकर चलेंगे। माध्य निरपेक्ष त्रुटि कभी ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो पहले आप उन राशियों का परिमाण लेंगे, निरपेक्ष त्रुटियों का परिमाणों का औसत, फिर अब आप इन सब राशियों को जोड़ देंगे। तो विद्यार्थी ये जो दो लाइनें हमने खींची है इसके दोनों ओर ये परिमाण को बताती है, परिमाण का सिंबल है। इसका मतलब ये है जैसे इसका मान है पांच है तो उसका परिमाण भी पांच होगा, यदि माइनस पांच है तो भी पांच ही होगा, मतलब उसको धनात्मक ही लेकर चलना है। यहां पर हमने निरपेक्ष त्रुटियों का औसत लेना है तो n राशियां हैं तो n का भाग लगा देंगे। ये हमारे पास में आ गई है माध्य निरपेक्ष त्रुटि, आप लोगों को यह समझ में आ गई होगी। फिर उसके बाद में हम बात करते हैं आपेक्षिक त्रुटि। विद्यार्थी जो आपेक्षिक त्रुटि है वो देखिए किसके तुल्य होगी। आपेक्षिक त्रुटि का जो मान है वो हमारे पास में माध्य निरपेक्ष त्रुटि तथा वास्तविक मान के अनुपात के बराबर होता है। आपेक्षिक त्रुटि की जो वैल्यू होगी विद्यार्थियों वो होती है माध्य निरपेक्ष त्रुटि, माध्य निरपेक्ष त्रुटि अपॉन में आ जाएगा उसका वास्तविक मान। तो यहां पर जो माध्य निरपेक्ष त्रुटि है उसको तो हम डेल्टा ए एम से पुट कर रहे हैं और वास्तविक मान है वो हमारे पास में ए एम है। ए एम से एम कैंसिल मत कर देना, डेल्टा ए एम पूरी एक राशि है, ए एम पूरी एक राशि है, तो यह है हमारे पास में आपेक्षिक त्रुटि। फिर हम अंत में बात करते हैं यहां पर प्रतिशत त्रुटि की। प्रतिशत त्रुटि, तो विद्यार्थी प्रतिशत त्रुटि क्या होगा ध्यान देंगे। आपेक्षिक त्रुटि को आप 100% से मल्टीप्लाई कर देंगे। आपेक्षिक त्रुटि आपके पास में है, गुणा में 100% आ जाएगा। इसका मतलब डेल्टा ए एम अपॉन में ए एम इंटू में 100%, ये हमारे पास में आ गई है प्रतिशत त्रुटि। विद्यार्थी ये आप लोगों को समझ में आया होगा कि निरपेक्ष त्रुटि क्या है, माध्य निरपेक्ष त्रुटि क्या है, आपेक्षिक त्रुटि और प्रतिशत त्रुटि समझ में आया होगा। इसका एक एग्जाम्पल हम लेंगे, बुक का एग्जाम्पल लेंगे यहां पर। दोस्तों अब हम त्रुटियों पर आधारित एक एग्जाम्पल की बात करेंगे, आपको बेटर तरीके से ये समझ में आ जाएगा। हमारे पाठ्य पुस्तक का दूसरा एग्जाम्पल है। देखिए एग्जाम्पल क्या है, एक सरल लोलक का दोलन काल की जो पाठ्यांक है छह पॉइंट सॉरी दो पॉइंट छह तीन सेकेंड, दो पॉइंट पाँच छह सेकेंड, दो पॉइंट चार दो सेकेंड, दो पॉइंट सात एक सेकेंड, दो पॉइंट आठ जीरो सेकेंड है। तो निरपेक्ष त्रुटि, आपेक्षिक त्रुटि और प्रतिशत त्रुटि क्या होगी। देखिए सबसे पहले तो आप लोगों को समझना है कि जो सरल लोलक है वो क्या होता है। एक द्रव्यमानहीन धागे से एक पिंड को बांधा जाता है, फिर उसको थोड़ा सा विस्थापित करके छोड़ देते हैं, तो ये इस तरीके से गति करता है। तो इस व्यवस्था को हम सरल लोलक कहते हैं। और यहाँ से यहाँ तक पूरा एक चक्कर लगाने में जो लगा समय उसको दोलन काल कहते हैं। और यदि हम अलग-अलग दोलन कालों का समय यदि देखें तो वो हमारे पास में पांच दोलन कालों का समय इस क्वेश्चन में हमारे को दे रखा है। सबसे पहले विद्यार्थी यहाँ पर हम बात करेंगे कि जो निरपेक्ष त्रुटि है वो कितनी होगी। निरपेक्ष त्रुटि के लिए हमें वास्तविक मान चाहिए। वास्तविक मान क्या होगा? वास्तविक मान को हम ए एम से पुट कर रहे हैं जो कि इन सभी मानों का औसत होता है। तो दो पॉइंट छः तीन प्लस दो पॉइंट पाँच छः प्लस दो पॉइंट चार दो प्लस में दो पॉइंट सात एक प्लस दो पॉइंट आठ जीरो अपॉन पाँच रीडिंग है तो पाँच का हम यहाँ पर भाग लगा देंगे। देखिए यहाँ से तीन छः नौ दो ग्यारह बारह बारह हो गया, एक हासिल का हो गया है, छब्बीस को पाँच से गुणा करेंगे एक सौ तीस और एक सौ इकतीस आ जाएगा हमारे पास में। ये हमारे पास में इनका टोटल आ गया। जब इसको हम पाँच से डिवाइड करेंगे कितना आएगा विद्यार्थी, ये हमारे पास में इसकी वैल्यू निकल कर आ रही है छह बार में आ गया, दो बार में आ गया, इतना सेकंड हमारे पास में इसका औसत मान आएगा। अभी यहाँ पर दो सेंस भी रह गया है, इसको आप चाहें तो यहाँ तक बढ़ा सकते हैं। तो ये हमारे पास में वास्तविक मान आ गया है, दो अंकों तक ही हम यहाँ पर लेकर चलेंगे। तो 2.62 सेकंड हमारे पास में वास्तविक मान आ गया है। अब निरपेक्ष त्रुटियां क्या-क्या होगी? निरपेक्ष त्रुटियों के लिए अभी हमने फॉर्मूला देखा था, तो यहां से सर्वप्रथम हम बात करते हैं डेल्टा ए वन, फिर हम बात करेंगे delta A two, delta A three, delta A four और अंत में हम देखेंगे डेल्टा ए फाइव। सर्वप्रथम इसका जो वास्तविक मान है दो पॉइंट छह दो, उसमें से घटा देंगे पहला मान छह सॉरी दो पॉइंट छह तीन, दो पॉइंट छह तीन घटा देंगे। दूसरा छह पॉइंट दो पॉइंट छह दो में से घटा देंगे हम दूसरी इसकी वैल्यू दो पॉइंट पाँच छह को। तीसरे इसका मान दो पॉइंट छह दो में से घटा देंगे हम दो पॉइंट चार दो को। तीसरी रीडिंग में आएगा दो पॉइंट छह दो में से घटा देंगे हम तीसरे मान को दो पॉइंट सात एक को। फिर इसमें से दो पॉइंट छह दो में से हम अंतिम मान घटा देंगे हम दो पॉइंट आठ जीरो को। देखिए यहां से इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस में जीरो पॉइंट जीरो एक, घटाएंगे तो आपके पास में यही वैल्यू निकल कर आएगी। फिर यहां पर आएगा प्लस में जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, आप इसको कैलकुलेट करके देख लीजिए यही मान आएंगे। यहां पर हमारे पास में आएगा प्लस जीरो पॉइंट दो जीरो और यहां पर हमारे पास में वैल्यू आ जाएगी माइनस में आएगी ये वाली वैल्यू जीरो पॉइंट जीरो नौ और ये वाला जो मान है वो हमारे पास में आ जाएगा माइनस में ही ये आएगा जीरो पॉइंट वन एट, ये सभी सेकंडों में आएगा। जो अंतर है वो सेकंड में ही आना है। तो यहां तक आपको निरपेक्ष त्रुटियां समझ में आ गई होगी। फिर हम बात करेंगे माध्य निरपेक्ष त्रुटि। तो जो माध्य निरपेक्ष त्रुटि है वो क्या होती है? निरपेक्ष त्रुटियों का औसत। माध्य निरपेक्ष त्रुटि है वो निरपेक्ष त्रुटियों का औसत, इसका मतलब डेल्टा ए वन का औसत, डेल्टा ए वन के परिमाण का औसत, डेल्टा फिर ए टू आ जाएगा प्लस डेल्टा ए थ्री का परिमाण प्लस डेल्टा ए फोर का परिमाण प्लस डेल्टा ए फाइव का परिमाण, और ये हमने पांच से इसको डिवाइड कर दिया, ये हमारे पास में माध्य निरपेक्ष त्रुटि आ गई। तो डेल्टा ए एम से उसको पुट करेंगे तो इसका परिमाण जब हम लेंगे तो प्लस में इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो पॉइंट जीरो वन इसका मान आएगा। इसका जब परिमाण लेंगे तो ये भी वैल्यू प्लस में ही है, प्लस में ही रह जाएगी। यहां से ये भी वैल्यू प्लस में ही है तो इसका जो परिमाण है वो प्लस में ही रह जाएगा। ये माइनस में है तो इसका जैसे ही हम परिमाण लेंगे प्लस में इसकी वैल्यू आ जाएगी, और इसका मान भी जब हम परिमाण लेते हैं तो प्लस में आ जाएगा जीरो पॉइंट वन एट। पांच से इसको हम डिवाइड कर देंगे। देखिए विद्यार्थियों, यहां से आप देखेंगे तो इसका जब टोटल करोगे तो आपके पास में कितना आ जाएगा, ध्यान देंगे अट्ठारह नौ सत्ताईस और बीस यहाँ पर सैंतालीस हो गया, छः तिरपन एक चौवन हो गया, तो जीरो पॉइंट पाँच चार बट्टे में पाँच आ गया है। जब इसको इससे डिवाइड करेंगे तो विद्यार्थी हमारे पास में जीरो पॉइंट वन वन लगभग वैल्यू आ जाएगी। ये भी हमारे पास में सेकंडों में ही आएगी। किसमें आएगी विद्यार्थियों? सेकंडों में ही आने वाली है। इसके बाद में हम आपेक्षिक त्रुटि की बात करेंगे तो जो आपेक्षिक त्रुटि है, आपेक्षिक त्रुटि होती है डेल्टा ए एम बट्टे में ए एम। तो यहां पर डेल्टा ए एम की जो वैल्यू आई है पॉइंट वन वन और ए एम की वैल्यू है दो पॉइंट छः दो। इसको कैलकुलेट करने पर हमारे पास में इसका वास्तविक मान निकल कर आएगा। तो यहाँ से ग्यारह बट्टे में दो सौ बासठ आ जाएगा। कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, आप लोगों को ही करनी है। फिर हमारे को प्रतिशत त्रुटि ज्ञात करनी है। तो प्रतिशत त्रुटि के लिए विद्यार्थियों आपेक्षिक त्रुटि को आप सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए। आपेक्षिक त्रुटि को आप सौ से गुणा कर देंगे, सौ प्रतिशत से गुणा करते ही आपके पास में प्रतिशत त्रुटि निकल कर आ जाएगी ग्यारह बट्टे में दो सौ बासठ गुणा में सौ, ये हमारे पास में प्रतिशत त्रुटि आ गई है। विद्यार्थियों आप लोगों को निरपेक्ष त्रुटि, आपेक्षिक त्रुटि तथा प्रतिशत त्रुटि समझ में आई होगी। ये जो एग्जाम्पल है वो भी समझ में आया होगा। धन्यवाद।